ओमिक्रॉन की दहशत के बीच यूपी की योगी सरकार ने प्रदेश में शनिवार से नाइट कर्फ्यू लगाने का फैसला किया है। 25 दिसंबर से रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक रात का कर्फ्यू लगाया जाएगा। इसके साथ ही शादियों में 200 से ज्यादा लोगों को इजाजत नहीं होगी। बीते 24 घंटों में हुई शून्य एक लाख इक्यानवे हजार चार सौ अट्ठाईस सैंपल की जांच। उच्चस्तरीय टीम शून्य नौ को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिशा निर्देश दिए हैं। कोविड से बचाव के लिए ट्रेसिंग, टेस्टिंग, ट्रीटमेंट और टीकाकरण की नीति के सही क्रियान्वयन से प्रदेश में स्थिति नियंत्रित है। बीते 24 घंटों में हुई शून्य एक लाख इक्यानवे हजार चार सौ अट्ठाईस सैंपल की जांच में कुल उनचास नए संक्रमितों की पुष्टि हुई। इसी अवधि में 12 लोग उपचारित होकर कोरोना मुक्त भी हुए। सैंतीस जिलों में एक भी कोविड मरीज नहीं। आज प्रदेश में कुल एक्टिव कोविड केस की संख्या दो सौ छियासठ है, जबकि सोलह लाख सत्तासी हजार छह सौ सत्तावन मरीज कोरोना को मात दे चुके हैं। आज सैंतीस जिलों में एक भी कोविड मरीज शेष नहीं है। देश के विभिन्न राज्यों में कोविड के मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। ऐसे में कुछ कड़े कदम उठाए जाने की आवश्यकता है। मास्क नहीं तो सामान नहीं। सीएम योगी ने उच्चस्तरीय टीम शून्य नौ को निर्देश दिए हैं कि वो बाजारों में मास्क नहीं तो सामान नहीं के संदेश के साथ व्यापारियों को जागरूक करें। बिना मास्क कोई भी दुकानदार ग्राहक को सामान न दे। इसके साथ ही सड़कें और बाजारों में हर किसी के लिए मास्क अनिवार्य किया जाए। पुलिस बल लगातार गश्त करे। पब्लिक एड्रेस सिस्टम को और प्रभावी बनाया जाए। उत्तर प्रदेश की सीमा में आने वाले हर एक व्यक्ति की ट्रेसिंग टेस्टिंग। सीएम ने कहा कि देश के किसी भी राज्य से अथवा विदेश से उत्तर प्रदेश की सीमा में आने वाले हर एक व्यक्ति की ट्रेसिंग टेस्टिंग की जाए। बस, रेलवे और एयरपोर्ट पर अतिरिक्त सतर्कता बरती जाए। निगरानी समितियों ने कोरोना प्रबंधन में सराहनीय कार्य किया है। तीसरी लहर के दृष्टिगत गांवों और शहरी वार्डों में निगरानी समितियों को पुनः सक्रिय करें। बाहर से आने वाले हर एक व्यक्ति की टेस्टिंग कराएं। उनके स्वास्थ्य पर सतत नजर रखी जाए। आवश्यकतानुसार लोगों को क्वारंटीन किया जाए, अस्पतालों में भर्ती कराया जाए। पूर्व में व्यवस्थित तैयारियां का किया जाए पुनर्परीक्षण। कोविड की तीसरी लहर की आशंका के दृष्टिगत हमने पूर्व में व्यवस्थित तैयारियां की हैं, जिनका पुनर्परीक्षण कर लिया जाए। प्रदेश के सभी शासकीय निजी चिकित्सा संस्थानों में उपलब्ध चिकित्सकीय सुविधाओं की बारीकी से परख कर ली जाए। औद्योगिक इकाइयों में कोविड हेल्प डेस्क और डे केयर सेंटर फिर एक्टिव करें। उत्तर प्रदेश टेस्टिंग और टीकाकरण देश में प्रथम स्थान पर। 19 करोड़ चौदह लाख चौरानवे हजार से अधिक कोविड टीकाकरण और शून्य नौ करोड़ चौदह लाख से अधिक टेस्टिंग करके उत्तर प्रदेश टेस्टिंग और टीकाकरण देश में प्रथम स्थान पर है। यहाँ शून्य छह करोड़ तिहत्तर लाख सत्रह हजार से अधिक लोगों को टीके की दोनों डोज देकर कोविड का सुरक्षा कवर प्रदान कर दिया गया है। बारह करोड़ इकतालीस लाख लोगों ने टीके की पहली डोज प्राप्त कर ली है। इस प्रकार टीकाकरण के लिए पात्र प्रदेश की कुल आबादी में से चौरासी दशमलव दो तीन फीसदी को पहली और पैंतालीस दशमलव छह छह फीसदी लोगों को दोनों डोज मिल चुकी है। वैक्सीनेशन को और तेज करने की जरूरत है। इस संबंध में सभी जरूरी प्रयास किए जाएं।